नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel, welcome back to another episode इस बसे बात करेंगे reverse image search के बारे में नॉर्मली आप keywords यूज़ करके images सच करते हैं मगर यहां पर reverse image search के अंदर आप image upload करके उसका similar images find out करते हैं उसका details निकालते हैं question है कि कौन यूज़ करते है टूल photographs यूज़ करते हैं, journalists यूज़ करते हैं, researchers यूज़ करते हैं for example मैं एक photographer हूँ, आप मैं जाना चाहता हूँ कि मेरा image कौन without permission यूज़ कर रहा है इसके लिए मैं इस tool को यूज़ कर सकता हूँ इस वीडियो में हम देखेंगे कौन कौन से tool से, जिसे यूज़ करके आप reverse image search कर पाऊँगे इस category पे बहुत सारे apps भी है, search engines भी है सबका details इस वीडियो में बताएंगे, सब्सक्राइब चैनल, लेच चाहते वीडियो दोस्तो, reverse image search करने के लिए सबसे अच्छा tool है Google Image Search Google Image Search हम mobile और desktop पे यूज़ कर सकते हैं पहले हम देखेंगे mobile पर इसे कैसे यूज़ करें उसके लिए आपको mobile पर Google Chrome या कोई और browser ओपन करना पड़ेगा browser पर आप just enter करें Google.com Google.com पहुंशते ही उपर आप देख सकते हैं images मतलब एक Google Image Search है उस लिंक को क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहां पर Google Image के अंदर कोई upload option नहीं है आपको settings के अंदर जाना पड़ेगा settings पर क्लिक करें desktop site इसको चिक किया तो desktop version of google.com आजाएगा यहां पर आप देख सकते हैं images upload करने का option आजाता है उस camera icon को क्लिक करें क्लिक करते ही आपको दो option आएगा एक है URL टाइप करने का दूसर है second tab पर upload image यहां पर मैं दूसरा option सेलेक करता हूँ upload image मतलब आप अपने mobile से कोई भी image file को drag and drop कर सकते हैं या browse कर सकते हैं एक और option है अगर आप कोई image आपने browser पर open किया तो reverse image search करने के लिए इस image पर प्रस करें प्रस किया तो एक option आएगा search google for this image मतलब आप इस image को google search image का input करके use कर सकते हैं यहां से तो automatically google image search open होगा और इस image का relative image और details फेच करके लाएगा तो दोस्तों इस तरह आप reverse image search कर सकते हैं google के सहाय से कुछ और भी search engines है जैसे कि bing हुआ, verify हुआ, pixeci है हुआ, tin eye, yandex ic search engines भी यहां पर available है reverse image search करने के लिए best option है google image search बहुत ही आसन है और google chrome के साथ बहुत ही convenient भी है जैसे आप reverse image search कर सकते हैं जैसे कि veracity, search by image, reverse see ic apps भी है जिसको यूज करके आप reverse image search कर सकते हैं desktop या computer पर यूज करने के लिए same procedure है आपको browser पर google.com open करना चाहिए open करके google image link को click करे click करते ही आप देख सकते है click करते ही google image search page पर एक camera का icon है उस icon को click करे इस icon को click किया तो दो options आएंगे आप एक image का live URL टाइप करके उसे search कर सकते हैं या upload कर सकते हैं अपने computer से मैं यहाँ पर upload करता हूँ upload करने के लिए भी दो options से आप drag and drop कर सकते हैं या अपने computer से browse कर सकते हैं उसके बाद image upload होगा search result में आपका image related और भी images आएगा उसका details भी आएगा तो इस तरह आप Google image search tool यूज़ करके reverse image search कर सकते हैं उसका details निकल सकते हैं उसका related images निकल सकते हैं हाँ अगर आप use करते हैं Google Chrome तो किसी भी image पर Google Chrome के अंदर right click करे और click करे search Google for image इस link को click किया तो automatically Google image search open होके आपने जो click किया है image का उसका related images और उसका details निकल कर search result दिखाएगा तो दोस्तों इस वीडियो में इतना है इस वीडियो में हमने देखा reverse image search के बारे में कौन-कौन सा tool इस वीडियो में इतना है वीडियो अचे रगा तो करे, शेर करे, ढुचा करे ऑट सब्सक्राप्न निक्यो निक्तरा में तो करे देखाएगा एंघ्टाच्न ऑस्क्राइबपियो में का बिस वीडियो में इतना है इस वीडियो में वीडियो में इतना है how to use Google image search in Android iOS and computer first of all if you are using an android phone you have to open Google Chrome or any other browser and navigate to Google.com here you can see on the top side there is a link image click on that it will leads to google image search here you can see there is no icon for uploading any image for uploading an image you need to go to the settings of that browser and check desktop site if you check desktop site you can see there is an icon for uploading image a camera icon click on the camera icon when you click that icon you can see two options are available either you can paste a url by which you can do the image search second you can upload from your mobile here i am doing the upload process you can either drag and drop or browse from your mobile once the upload is completed you can see the search results related to that image is available on the search result by this way you can do a reverse search on google image search by using mobile if you are using chrome just right click on any image on the browser you can see an option saying search google for this image click on that link if you do that the same process google image search to do it will be available on your search result the same procedure is done on the ios also next we consider how we can do reverse image search on computer here also open your browser say google chrome inside that navigate to google image search here you can see the camera icon is available click on that here also you have two options either you can paste any web image url or you can upload from your system once you upload you can see the search results are available different size image and image details are available on the search result here also on the chrome browser if you right click on the image and you can select search google for image as we did in mobile these are the main techniques for doing reverse image search by using google image search now let's consider some other search engines and apps search engines like bing verify pixsi thin eye yandex are available for you to do reverse image search but i would definitely prefer the best option is google image search in terms of mobile apps you can go for veracity search by image reverse c so guys that's all in this video in this video i have considered how to do reverse image search if you no doubt write in comment section like share the video subscribe channel thank you